जब यदि आपको इस टेक्टर में डीजल शेप करना है ना तो आप इस टेक्टर को 540 standard और 540 economic rpm में चला सकते हो मतलब दोस्तो जब आप इस टेक्टर में router वेटर चलाते हो और आप यह चाहते हो कि यह जो टेक्टर है भाई साब कम से कम डीजल खपत करें तो 540 standard की बजाए आप 540 economic में इसको चलाओ जिससे यह जो टेक्टर 540 यानि की 540 राउंड 1200 rpm में जनरेट करके दे रहा वही राउंड आपको 1000 rpm में जनरेट करके देगा जिससे दोस्तो एकोनोमिक मोड में आपको जो है इस टेक्टर के अंदर 540 एकोनोमिक में अधिक से अधिक टेक्टर के अंदर राउंड मिलिंगे PDU के उपर जिससे आपके टेक्टर में डीजल खपत कम हो जाएगी साथ ही साथ दोस्तों इस्ट्रेक्टर के अंदर पिछले में एक और नई चीज यहां पर कंपणी ने इंट्रेड्यूस की हुई है अब आप देख रहा है अभी तक आपने जो है इस्ट्रेक्टर के अंदर कई मॉडलों में आपने देखा होगा प्लेनेटरी ड्राइब ऑप् आप चैनल पर पहली बार है तो वीडियो को लाइक फॉलो और चैनल को सिस्प्राइब करके और वेल आइकन को जरू दबा लीजेगा दोस्तों जॉन्डियर के टेक्टर में कस्टुमर जो फीड़बेक रहा है वो यह रहा है कि भाई साब यह जो टेक्टर है डीजल खपत ज्यादा करते हैं लेकिन भाई साब ऐसा नहीं है क्योंकि जॉन्डियर दिन बद दिन अपने ट्रेक्टर की टेक्नोलोजी को और भी ज्यादा इनहेंस कर रहा है जैसा कि दोस्तों पहले आपने देख रहा होगा कि पहले ज्यादा टेल खपत थी लेकिन अपके मुकाबले पहले और आपके मुकाबले जॉन्डियर के कई मॉडल के अंदर डीजल कपत कम हो गई है उसके क्या कारण वह हैं वह हम आपको पूरी जानकारी देंगे और दोस्तों जॉन्डियर का यदि आप 50 hp का कोई भी ट्रेक्टर देख रहा है तो भाई साब मेरे हसाब से यह मॉड पहले तो हम इस ट्रेक्टर के स्पैसलाइल्टी की बात करेंगे दोस्तों यहां पर जैसा कि मैंने आपको दिखाया इस ट्रेक्टर के इंदर 540 इकोनॉमिक है अब भाई साब कई किसान भाई हमारे यह कहते हैं कि जॉन्डियर के ट्रेक्टर में रिवर्स पीडियू नहीं और भाई साब ट्रेक्टर का मॉडल बुक करके उसमें आप रिवर्स पीडियू की डिमांड करेंगे तो 540 स्टेंडर्ड आज पीम के साफ में कंपनी जो है कस्टमर की डिमांड के हसाब से ट्रेक्टर कस्टमाइज करके देता है चलिए दोस्तों अब हम इस ट्रेक्टर के जो डीजल रहता है वो नोजल के अंदर जो डीजल है वो जब जाता है तो वहां से जितना फ्यूल बर्निंग हो पाता है उतना तो बर्न हो जाता है बाकि जो रिटन पाइप के माध्यम से डीजल टैंक में बापस जाता है तो भाई साब उसको ना यह जो डीजल कूलेंट स लगा हुआ है यह फ्यूल को ठंडा कर देता है जिससे वही डीजल टैंक में बापेस से स्टोर होते टाइम ठंडा हो जाता है जिससे ट्रेक्टर के अंदर जो डीजल बर्निंग कैपसिटी है वो बैस्ट बनी रहती है वह डीजल रहता है इंजन उसको बहतर और अच्छे तर यहां पर जो बैटरी विगेरा रखी हुई है बारा बोल टठासी है एक्साइड कंपनी की बैटरी रखी हुई है जोंडियर के टेक्टर थोड़े महेंगे हैं लेकिन भाई साब आप उन टेक्टर जोंडियर के टेक्टर में लगे हुए हर एक उन पार्ट को देखिए जो की जोंडियर यूज़ करता है जैसे कि टेक्टर के अंदर देंसों का पंप आता है भाई साब ठीक है कैरेट कंपनी का टर्वो लगा होता तो ब्रैंडेड मर्सडीज बीम डबलू जो है इन कंपनियों के टर्वो पंप विगेरा की यूज़ करती है और वही चीज़े जो है यहां पर जोंडियर अपने टेक्टरों के अंदर यूज़ लगा है चोक सेंसर के साथ में साथ ही साथ दोस्तों यहां पर आप यह देखो इस्टेक्टर का जो अल्टीनेटर है बाडवोल 36 MPL के साथ में है यहां पर हाइड्रोल एक पावर स्टेरिंग के अंदर जो पंप लगे हुए हैं डबल पंप असांची भासा में आप बोल सकते हो जो कि भाई साथ लगभग लगभग बात करने तो 35 से 36 लिटर प्रती मिनिट के हिसाब से ओइल फैंकते हैं और जाप इनके अंदर इतनी कैपसिटी है तो जो जाता है सप्लाय होता है इससे जितनी ज्यादा अच्छी हाइड्रोलिक पावर स्टेरिंग के अंदर इंस्टेंट परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिलेगी साथ ही साथ दोसको यहां पर जो आप देख रहे हैं इंजन ओइल कूलेंट सिस्टम के साथ में जो की इंजन ओइल को ठंडा रखने का काम करता है जिससे ओइसाँ ट्राइटर लंबे से लंबे समय तक किसान यूज कर सके सैल्फ स्टरं मोटर के जो बाट करे है बाड़ा बोल्ड दो किलो बाट किए आपको जुथ ट्रेक्टर के इंधर saat यहां पर जो आपने हर एक ट्रेक्टर के इंदर वरल टांबरेट सिंगल आक्टिंग जाता है यहां से जो है आप उइल लेविल चेक कर सकते हैं कि भाई साब प्रॉपर ओफर्फॉर्मेंस आपको देखने को लिए मिलेगी क्योंकि भाई साब इससे जो है फ्रेंट की जो फोर्विल ड्राइब साप्ट है वो गरम नहीं होगी और ट्रक्टर के अंदर जो तो आपको फौर्विल ड्राइब मॉडल 50 HP की स्रेलिय में मेरा यकीन मानू यदि आप भी कोई साथ देख रहा है न तो जॉन डियर का पचास-पचास-बी फौर्विल ड्राइब लो यह तूवील ड्राइब लो दोस्तों मेरे हशाब से बैस्ट ऑप्सन है आज हम उपस थ पूरी जानकारी देंगे वीडियो पर बने रहिएगा फ्रेंट में हम बात करें तो जोंडियर का डेलिकेटर लोक आपको देखने के लिए मिलता है और यहां पर जो है भाई साफ इस टेक्टर में टायर साइज वेगेरा की बात करें अगला टायर अगला टायर की हम बात कर ल पाएगा साथ ही साथ जोंडियर के पिसले टायर में यहां बात करें तो 14-28 और शोला नौट-थाइस दोनों तरह के उप्शनल विरियंट के साथ में आने बाला यह जोंडियर का 50-50 दी मौडल है जसको आप भाई साब 16-28 और 14-28 दोनों ऑप्शनल विरियंट के साथ में ल स्थेड़िंग भी चुटा हो गया है जिस से वहिशांका जो लेग स्पेस वह उसके लिए ज्यादा से ज्यादा ज़िए जहां मिलना लगी है कि छोटा स्टेरिंग भी है और यह हैंद्लिंग भी काफी अच्छे से हो जाता है काफी अच्छी द्राइबर के राइट तरफ बात कर ली जाए तो यहां पर आपको स्टेक्टर के अंदर डीसी और पीसी लीवर मिल जाएंगे यहां पर लिफ्टोमेटिक आपको जो है ऑफिसेनल फीचरस देखने के लिए मिलेगा डवल डिस्ट्यूटर बॉल्व है चुकि स्ट्रेक्टर म मिलेगा और साथ ही साथ यहां पर वाइजि हम बात करें तो आप देख सकते हैं मैंगेशी तो चार मैंगे आपको मिल जाएंगे पेडल्स एज़ा आपको लगेंगे सास्पेंड़ टाइब सांदार पैडल दिये हुए हैं ड्रायवर के लेप तरफ यह हम बात करें तो यह और साथ ही आर यानि की रिवर्स का गेर आपको देखने के लिए मिल जाता है आपको इस टेक्टर के अंदर बारा फारवाट चार रिवर्स या फारवाट चार रिवर्स दौनों तरह के विरियंट देखने के लिए मिलेंगे साथ ही इस टेक्टर के अंदर जो है आपको आई कोई भी ऐसा नहीं है जो कि स्टेक्टर से मिस्स किया हो साथ ही साथ यहां पर फेंडर के नीचे काफी अच्छा कबरेज एरिया आपको देखने के लिए मिलेगा पिछले हिस्से में अल्मोस्ट एदि हम इस्टेक्टर में बात करें तो भाई साथ जरूरत के हर पीछले का हिस्सा कंपणी ने इस्टेक्टर के इंदर बहुत मजबूत बनाया हुआ है इस टेक्टर के इंदर हम पिछले हिस्से में एक्सल की बात करें तो प्लैनेटरी ड्राइव आपको जो है एक्सल देखने के लिए मिलता है जो की जमीन से ट्रेक्सन और कंट्रोल अच् करें अपर पॉइंट की तो तीन पॉइंट है जो की फुली अटोमेटिकली डेफ्ट हैं ड्राफ्ट कंट्रोल वार के साथ में है साथ ही साथ यहां पर जो आपको पीडियू पावर मिलने वाली है तैता आले से एच्पी की 43 होस्पावर की मल्टी स्पीड विट रिवर्स पांस्तो चाले से स्टेंडर्ड एकोनॉमिक पीडियू आपको जो है स्मॉडल के अंदर देखने के लिए मिलेगी और लिफ्ट बिगेरा की बात करना तो अठाहरा सो से दो हजार किलो ग्राम की बहतर छमता वाली लिफ्ट के अपिसीडी कंपनी ने इस ट्रेक्टर के ना मोटा मोटा तो 35 से चाले साल से जो है जो है जो है जानकारी आपको अच्छी लेगी है तो वीडियो को लाइक फॉल और चैनल को सब्स्क्राइब करते हैं मिसलते हैं इसी तरह की नई वीडियो के साथ जय जवान जय किसान